subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सो स्वागत है दोस्तों। आज से कुछ दिन पहले मैंने एक antibiotic टेबलेट्स का वीडियो बनाया था जिसमें हमने ज़्यादातर प्रयोग लाई जाने वाली antibiotic टेबलेट के प्रमुख यूज़ के बारे में जाना था। उसे आपने बहुत ही ज़्यादा पसंद किया है और यदि आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो एंड स्क्रीन पे इसकी मैं पिक्चर दे दूंगा, वहाँ पे क्लिक करके इसे आप देख पाएंगे। उस वीडियो में आपके मुझे बहुत ही ज़्यादा कमेंट मिले कि जो antibiotic टेबलेट का वीडियो बनाए सेम इसी के तरीका antibiotic injection का वीडियो बनाए जिसमें ज़्यादातर प्रयोग लाए जाने वाले antibiotic injection की पूरी जानकारी, जिसमें मुख्य मुख्य किन बीमारियों में प्रयोग लिया जाता है ये बताएं। तो आज की इस वीडियो में मैं antibiotic injection लगभग 10 प्रकार के इंजेक्शन है उनके बारे में बताऊंगा, जिनका मुख्य रूप से किन किन बीमारियों में प्रयोग लिया जाता है और इन antibiotic injection हम ज़्यादातर प्रयोग लेते हैं। तो ये सभी बातें जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को subscribe करने के साथ वीडियो को like और share करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए ऐसे कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। antibiotic injection ज़्यादातर जो प्रयोग में लिए जाते हैं उन्हें आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। ये 8 से 10 प्रकार के इंजेक्शन होते हैं जिनसे लगभग सभी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक किया जाता है और इन्हीं इंजेक्शन हम ज़्यादातर प्रयोग में लेते हैं। यह इंजेक्शन हालांकि सभी प्रकार के जो इन्फेक्शन उनको ठीक करने में सक्षम है, लेकिन किस इंजेक्शन का किस बीमारी में मुख्य रूप से प्रयोग लिया जाता है इसका हमें जानकारी होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो इसी के बारे में हम इस वीडियो में जान रहे हैं। इनमें जो सबसे पहला इंजेक्शन है जिसके बारे में हम जान रहे हैं वह है Amikacin injection. यह Amikacin injection एक एमिनोग्लाइकोसाइड क्लास का इंजेक्शन है जिसे हम एमिसिन इंजेक्शन के नाम से जानते हैं। ये 40 मिलीग्राम तथा 80 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। अगर इसकी यूजेज की बात करें तो इसका जो मुख्यतः प्रयोग है हड्डी तथा हड्डी जोड़ के जो इन्फेक्शन है उनमें किया जाता है। यदि हड्डी का किसी में ऑपरेशन हुआ है तो उसके बाद में भी इसका प्रयोग लिया जाता है। साथ ही इंट्रा एब्डोमिनल इन्फेक्शन किसी को हो गया हो, जैसे इंटेस्टाइन में, स्टोमक में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया हो, तब इसे दिया जाता है। यूरिनरी ट्रैक्ट का कोई इन्फेक्शन हो, जैसे किडनी, यूरेथ्रा तथा पेशाब नली का अगर इन्फेक्शन हो गया हो जिस कारण से पेशाब में पस आना और जलन होने जैसी स्थिति होती है, तब इसे दिया जाता है। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट तथा लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट दोनों के इन्फेक्शन में इसे दिया जाता है, लेकिन जो मुख्यतः प्रयोग है वो न्यूमोनिया में लिया जाता है, जिसे लंग्स इन्फेक्शन भी कह सकते हैं। मेनिनजाइटिस नाम की एक बीमारी जिसमें हमें स्पाइनल कॉर्ड तथा मस्तिष्क में इन्फेक्शन हो जाता है, तब इसे दिया जाता है। और कोई पेशेंट है जो इनमें से किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन से पीड़ित है लेकिन उनमें जेंटामाइसिन तथा टोब्रामाइसिन जो इंजेक्शन है वो काम नहीं कर रहे हैं, उनसे रेसिस्टेंट डेवलप हो गया है, तो उस स्थिति में भी Amikacin दिया जाता है। जेंटामाइसिन किन किन बीमारियों में प्रयोग लिया जाते हैं इसे आगे जानेंगे। इससे पहले कुछ अन्य इंजेक्शन के बारे में जान लेते हैं।
अगला इंजेक्शन है एमोक्सिसिलिन तथा क्लेवोनिक एसिड इंजेक्शन, जिसे हम Clavam injection के नाम से जानते हैं। ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम पेनिसिलिन है, साथ ही जो क्लेवोनिक एसिड या बीटा लैक्टमेज है, इसका जो प्रयोग जिन जिन बीमारी में लिया जाता है वह है किसी व्यक्ति को कान, नाक या गले का सीवियर इन्फेक्शन हो गया हो तब इसे दिया जाता है। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस मतलब अगर श्वास नली में बहुत ज़्यादा सूजन आई हो, पुरानी सूजन चल रही हो, तब इसे दिया जाएगा। स्किन इन्फेक्शन में यदि स्किन पे सेल्यूलाइटिस मतलब सूजन आ गई हो, पानी जैसा भर गया हो, तब इसका प्रयोग लिया जाता है। डेंटल इन्फेक्शन में इसका प्रयोग लिया जाता है। पोस्ट ऑपरेटिव इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए भी इसका प्रयोग लिया जाता है। किसी का ऑपरेशन हुआ तो उसके बाद किसी प्रकार का इन्फेक्शन नहीं हो तब ये फायदेमंद है। यदि किसी फीमेल को जेनिटल जननांगों के संबंधित कोई सीवियर बीमारी हुई हो तब भी उसमें दे सकते हैं। और कोई पेशेंट है जिसको बर्न केस हुआ हो, जल गया हो, तब भी यह इंजेक्शन बहुत ज़्यादा प्रयोग लिया जाता है। अगला इंजेक्शन है Ampicillin injection. यह ब्रॉड स्पेक्ट्रम पेनिसिलिन इंजेक्शन है जो एमोक्सिसिलिन तथा क्लेवोनिक एसिड के सिमिलर इंजेक्शन है, इसलिए जो इसका प्रयोग भी है Amoxiclav के सेम सिमिलर ही किया जाता है। लेकिन एक बात ध्यान रखें, जब Ampicillin से कोई व्यक्ति रेसिस्टेंट डेवलप हो जाता है, ये कार्य नहीं करता, तो ऐसी स्थिति में Amoxiclav injection जो Clavam injection है वो बहुत अच्छा फायदा करता है। अगला इंजेक्शन है Ceftriaxone injection. इस इंजेक्शन को आप सभी भली भांति जानते होंगे, इसका प्रयोग बहुत ही ज़्यादा लिया जाता है। इसका जो पॉपुलर ब्रांड है वह है जोन इंजेक्शन। यह थर्ड जनरेशन सेफोलोस्पोरिन ग्रुप की दवा है और ये पेनिसिलिन की तरह ही बैक्टीरिया की सेल वॉल सिंथेसिस को इनहिबिट करता है और बैक्टीरिया को मारकर इन्फेक्शन को ठीक करने का कार्य करता है। अगर इस Ceftriaxone injection के यूजेस को जानें तो कई ब्रॉड यूजेस इसके हैं, लेकिन जो मुख्य मुख्य यूज है उसमें यदि किसी बच्चे को मेनिंजाइटिस की बीमारी हो गई, जिसको हमने जाना था मस्तिष्क पर था स्पाइनल कॉर्ड में इन्फेक्शन हो जाता है, तब इसे दिया जाता है, स्पेशली बच्चे में दिया जाता है। इसके अलावा टाइफॉइड फीवर किसी को है, चाहे वो पुराना फीवर हो, तब भी ये बहुत अच्छा फायदेमंद है। यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन हो गया हो तब इसे दिया जाता है। न्यूमोनिया या लंग्स का किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो जिसमें लंग्स में सूजन आ गई हो और कंजेशन टाइप हो गया हो, तब इसे दिया जाता है। एब्डोमिनल सेप्सिस नाम की बीमारी है जिसमें पेट से संबंधित इन्फेक्शन होता है, तब इसे दिया जाता है। गोनोरिया एक जननांगों से जुड़ी बीमारी है जो पुरुषों तथा महिलाओं दोनों में होती है, तब भी दिया, इसे दिया जाता है। साथ ही पोस्ट ऑपरेटिव इन्फेक्शन को रोकने के लिए भी इसका प्रयोग लिया जाता है। अगला इंजेक्शन है Cefotaxim injection, जिसे हम Taxim injection के नाम से भी जानते हैं। ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है। यह भी थर्ड जनरेशन सेफलोस्पोरिन है जो ग्राम पॉजिटिव तथा ग्राम नेगेटिव दोनों ही बैक्टीरिया के अगेंस्ट एक्टिव है और लगभग काफ़ी प्रकार के बैक्टीरिया से होने वाले इन्फेक्शन की ठीक करता है। सेफलोस्पोरिन ग्रुप की जो एंटीबायोटिक दवाइयाँ हैं इसकी काफ़ी ब्रॉड रेंज है, इनमें टेबलेट तथा इंजेक्शन सभी अवेलेबल है। यदि इस ग्रुप की पूरी डिटेल आप जानना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने अलग से पहले ही वीडियो बनाया है। यदि आप जानना चाहते हो ऊपर आई कार्ड पर क्लिक करके डिटेल जान सकते हैं। अब अगर Cefotaxim injection के यूजर्स को जानने मुख्य रूप से किन बीमारियों में प्रयोग लिया जाता है, तो इसका प्रयोग लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के जो इन्फेक्शन है जिसमें ब्रोंकाइटिस तथा लंग्स है, श्वास नली तथा फेफड़े, इसके इन्फेक्शन में किया जाता है।
पल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ किसी को हो गई, महिलाओं में ये कमर के नीचे का जो एरिया है जिसमें ओवेरी, यूटेरस, यूरेथ्रा ये सभी इंक्लूडेड है, साथ ही वेजाइनल इन्फेक्शन भी इंक्लूडेड है, इसमें इसका प्रयोग लिया जाता है। यूरिनरी ट्रैक्ट का किसी को इन्फेक्शन हो गया तो दिया जाता है। एंडोमेट्रियोसिस नाम की बीमारी है जिसमें व्यक्ति के हार्ट की जो आउटर लेयर है उसमें इन्फेक्शन हो जाता है, तब इसे दिया जाता है। पल्विक सेल्यूलाइटिस मतलब पल्विक एरिया में स्किन पर स्वेलिंग आ गई हो तब उन्हें दिया जाता है। और ऑलमोस्ट उन सभी प्रकार की बीमारियों में दिया जाता है जिसमें Ceftriaxone injection का प्रयोग लिया जाता है। फिर भी आपने एक बात नोटिस की होगी, जो Ceftriaxone injection है जिसे हम जोन इंजेक्शन के नाम से जानते हैं, इसका प्रयोग सिफोटेक्सिम के मुकाबले ज़्यादा किया जाता है। ऐसा क्यों है? इसका कई अलग अलग प्रकार के कारण है, डॉक्टर के चॉइस के अकॉर्डिंग भी हो सकता है, लेकिन एक कारण मुख्य है उसको मैं आपको बताना चाहूँगा। जो Ceftriaxone injection है इसकी डोज सिफोटेक्सिम के मुकाबले कम होती है। मतलब Ceftriaxone जो जोन इंजेक्शन है इसे दिन में एक बार देके भी पेशेंट को ठीक किया जाता है और इसके थोड़े साइड इफेक्ट कम देखे गए। लेकिन दूसरी साइड अगर सिफोटेक्सिम की बात की जाए तो इसकी डोज ज़्यादातर दिन में दो बार होती है, जो पेशेंट के लिए इनकन्वीनियंट रहता है। शायद इसी कारण से सिफोटेक्सिम के मुकाबले Ceftriaxone injection का प्रयोग ज़्यादा लिया जाता है। इस इंजेक्शन का अदर रीज़न क्या हो सकता है, आपके अनुसार क्या रीज़न है, मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। साथ ही यह जो इंजेक्शन है प्रेगनेंसी में तथा चाइल्ड जो होते हैं, बच्चे होते हैं, उनमें बिल्कुल ही सेफ होता है। अगले इंजेक्शन की तरफ बढ़ते हैं तो वह इंजेक्शन सेफेलोस्पोरिन ग्रुप की दवा तथा बीटा लैक्टामेज का कॉम्बिनेशन है, जिसको दो इंजेक्शन मैंने अलग अलग बताए। पहला इंजेक्शन है Ceftriaxone तथा सालबैक्टम कॉम्बिनेशन का इंजेक्शन। इसमें आपको पता है Ceftriaxone सेफेलोस्पोरिन ग्रुप की दवा है तथा सालबैक्टम बीटा लैक्टामेज है। इसका प्रयोग उस समय लिया जाता है जब Ceftriaxone injection अकेला व्यक्ति में काम करना बंद कर देता है, रेसिस्टेंट डेवलप हो जाता है और जो इन्फेक्शन है काफ़ी सीवियर होता है, तो इस समय प्रयोग लिया जाता है। और जो मुख्य बीमारियां हैं वही है जिसको हमने Ceftriaxone के पार्ट में जाना था। और दूसरा इंजेक्शन है Ceftriaxone तथा टेजोबैक्टम। यह भी हालांकि बीटा लैक्टामेज ही है टेजोबैक्टम, लेकिन इसका प्रयोग उस समय लिया जाएगा जब व्यक्ति में सिर्फ Ceftriaxone तथा सालबैक्टम कॉम्बिनेशन का जो इंजेक्शन है वह ज़्यादा अच्छा असर नहीं कर रहा हो, क्योंकि टेजोबैक्टम सालबैक्टम से सुपीरियर है। बस यही कुछ अंतर थे इन दोनों में, बाकी जो यूज होते हैं Ceftriaxone के ये सिमिलर ही होते हैं। नेक्स्ट इंजेक्शन है Gentamicin injection. इसका प्रयोग बहुत ही वाइडली लिया जाता है, आपने भी कभी ना कभी इसका प्रयोग जरूर से लिया होगा। यह भी इंजेक्शन एक एमिनोग्लाइकोसाइड क्लास का इंजेक्शन है और antibiotic injection में सबसे सस्ता इंजेक्शन इसको माना जाता है। प्रत्येक जो प्रैक्टिशनर है इसका प्रयोग करते हैं। यह इंजेक्शन अकेले तथा दूसरे इंजेक्शन के साथ में भी प्रयोग लिया जाता है। और यदि आप जानना चाहते हैं यह Gentamicin injection किस इंजेक्शन के साथ में लगाया जा सकता है तो ऊपर आई कार्ड पे क्लिक करके उसका वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पे Gentamicin injection की अगर यूजेज की बात करें, मुख्य रूप से किस बीमारी में दी जाते हैं, तो जो प्रमुख बीमारी है वह है न्यूमोनिया, जो लंग्स का इन्फेक्शन है, इसके अलावा पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ में इसको दिया जाता है। जेनेटिकल इन्फेक्शन किसी को हो गया हो, जैसे एसटीडी इन्फेक्शन हो, किसी महिला को वेजाइनल डिस्चार्ज हो रहा हो, पुरुष में टेस्टिस में सूजन आ गई हो, पेनिस से डिस्चार्ज हो रहा हो, तब दिया जा सकता है। किडनी में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया हो तब दिया जा सकता है। हड्डी में अगर इन्फेक्शन हो गया हो, दर्द हो रहा हो तो उसे दिया जा सकता है। ब्लड इन्फेक्शन किसी को हो गया हो तब भी यह दिया जाता है। स्किन तथा सॉफ्ट टिश्यू का इन्फेक्शन हो तो इसे दिया जाता है। और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन किसी अन्य प्रकार का भी हो तब ये जेंटामाइसिन इंजेक्शन दिया जाता है। ये मुख्य मुख्य यूज है। इसके अलावा जो जेंटामाइसिन है लगभग सभी प्रकार के इन्फेक्शन में दिया जा सकता है, ये कार्य करता है। लेकिन एक बात ध्यान रखें, जो एमिनोग्लाइकोसाइड से एलर्जिक है, जिसको Amikacin नहीं लगाया जा सकता, उन्हें जेंटामाइसिन का प्रयोग भी नहीं करें। नेक्स्ट इंजेक्शन है पिप्रासिलिन तथा टेजोबैक्टम इंजेक्शन। यह भी एक पेनिसिलिन ग्रुप का ही इंजेक्शन है। इसे यूरेडो पेनिसिलिन क्लास में रखा गया है। इसमें टेजोबैक्टम है बीटालेक्टमेज तथा पिप्रासिलिन पेनिसिलिन एंटीबायोटिक है। अगर इसकी यूजेज की बात करें तो इसका प्रयोग इंट्रा एब्डोमिनल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए लिया जाता है, जैसे स्टोमक, इंटेस्टाइन, लीवर, किडनी, किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हुआ तो उसमें इसका प्रयोग लिया जाएगा। अपेंडिक्स में कई बार इन्फेक्शन हो जाता है, तेज़ दर्द होता है, उसमें स्वेलिंग हो जाती है, तो इस इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए दिया जाता है। स्टोमक के इनर पार्ट में लाइनिंग हो जाती है तब भी इसका प्रयोग ले सकते हैं। न्यूमोनिया नाम की बीमारी, इसमें भी इसका प्रयोग लिया जा सकता है। पोस्ट ऑपरेटिव किसी प्रकार के इन्फेक्शन हो, कोई बड़ा ऑपरेशन हुआ हो तो इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए इज ए प्रोफाइलैक्सिस ट्रीटमेंट इसको दिया जाता है। और किडनी में अगर इन्फेक्शन हो गया हो, यूरेथ्रा तथा पेशाब की नली में इन्फेक्शन हो गया हो जिससे पेशाब में पस आ रही हो, कई बार पेशाब में ब्लड भी आ जाता है, तब भी इसको दिया जाता है। किसी व्यक्ति की डब्ल्यू बी सी लो हो गई हो तो इसका प्रयोग लिया जाता है। और यदि कोई बर्न केस हो, जलन का केस आ गया हो, तब भी इसका प्रयोग लिया जाता है। ये प्रमुख प्रमुख इसकी यूज थे। इसके अलावा इसका प्रयोग डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर करते हैं। अब लास्ट एक इंजेक्शन है जो इंजेक्शन तथा इन्फ्यूजन दोनों ही कह सकते हैं, वो है मेट्रोनिडाजोल 100 एम एल का इंजेक्शन। इसका प्रयोग पेट तथा इंटेस्टाइन से रिलेटेड जो समस्या है उसमें ज़्यादातर किया जाता है। जैसे यदि किसी व्यक्ति को लूज मोशन हो रहा हो, डायरिया तथा डिसेंट्री हो रही हो, ये तीनों ही चीज़ें अलग है, कोई भी प्रकार की प्रॉब्लम हो रही हो तब ये मेट्रोनिडाजोल इंजेक्शन दिया जाता है। एब्डोमिनल इन्फेक्शन हो गया हो, पेट में तथा इंटेस्टाइन में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया हो तो दिया जाता है। फूड पॉइजनिंग किसी व्यक्ति को हो गई हो जिस कारण से उसको उल्टी हो रही हो, पेट में इन्फेक्शन हो रहा हो, पेट दर्द हो रहा हो, उस फूड पॉइजनिंग को जल्दी रिकवर करने के लिए भी यह इंजेक्शन दिया जाता है। ये इसके मुख्य मुख्य यूज थे जो मैंने आपको बताए, और ये लगभग 9 से 10 प्रकार के इंजेक्शन मैंने आपको बताए जिनका प्रयोग ज़्यादातर डॉक्टर द्वारा किया जाता है। यहाँ पे हमने लगभग 9 से 10 प्रकार के अलग अलग इंजेक्शन को जाना है और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मैंने मुख्य यूज़ बताने की कोशिश की है। उम्मीद करता हूँ आपको प्रॉपर जानकारी मिली होगी और वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को जोर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और इस टॉपिक के अलावा किन अन्य टॉपिक के बारे में वीडियो देखना चाहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में जोर से कमेंट करें, जिससे कि आपकी डिमांड में वीडियो बना सकूँ।
आप थे अपने दोस्त mohit dadhich के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.